हलो एवरीवन वेलकम पेक टु मैं अधर व्लॉग हो और सारे किता चंगे चलो तुसी चंगे तासी बहुत ही चंगे आग मैं फिर आपके पास लेके आयो एक वीडियो और वीडियो उन लोगों के लिए है जो कि अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ड करना चाहते हैं क्योंक जिसका बखने में वीडियो आपक साथ बाति शेयड़ा वीडियो कि यहां तक मैं अपना एक्सपिरियंश यह करो गीज़ऑ ही तो झारे काषी का आपके साथ एच्प立ा़ियो पहेम पना प्लमे crypto नहीं सोड़े हो में मैं ठोग वत्सissippi एक तो कि शूचे भ présentा इसेश प्सप कि जिन लोगों ने यूट्यूब चैनल स्टार्ट करना है, जो सोच रही है हाउस वाइफ कि हम यूट्यूब चैनल स्टार्ट कर लें, तो उनके लिए सबसे बड़ी बात में पहले ये कहूंगी कि वो लोग अपना दिल दिमाग तयार कर लें, कि आप प्रॉपर टाइम दे पाएंगे, डेली वीडियो अपलोड कर पाएंगे, साथी साथ घर वालों का खयार रख पाएंगे, पहले घर वालों से पर्मीशन ले लीजिए, क्योंकि ये सिर्फ कहने की बाते होती हैं कि आप रोज का आदा घंटा सिर्फ इसको यूट्यूब को दीजिए और चैनल स्टार्ट कर लीजिए, ऐसा नहीं होता, जो लोग ये कहते हैं वो गलत बात कहते हैं, काफी टाइम देना पड़ता है, इसको जोब की तरह लेना पड़ता है, जैसे हम जोब के लिए बिल्कुल अलर्ट रहते हैं, कोई भी मौसम हो, कोई भी फंक्शन हो, कोई भी कैसी तबियत हो, घर के हलात हो, हम लोगों को जाना पड़ता है, वैसे ही ये आप एक जॉब समझके इसको स्टार्ट कीजिएगा, ये कोई खेल नहीं है, तब ही आप इसमें सक्सेज हो पाएंगे, तो बात रही कि फर्स्ट व्लॉग में क्या बोलें, तो फर्स्ट व्लॉग में जादा से जादा पहले कोशिश करिए, कि आपका जो फोन है, वो आप कुछ थोड़ा सा जिसकी क्लियरिटी हो, वो लीजे जिसका कैमरा अच्छा हो, वो लीजे, उसके साथ सा थोड़ा लाइटिंग का प्रॉपर ध्यान रखिए, बलर ना आए कोई भी चीज, और फरस्ट व्लॉग में काफी लोगों को दिक्कत होती है, क्योंकि सबी लोग ऑन कैमरा थोड़ा हो जाते हैं, परशान, नर्वस हो जाते हैं, कई लोगों के मैंने भी first vlog देखे हैं वो ये कहते हैं कि हम सुबह से लेके शाम तक सोचते रहे कि हम क्या बोलें कई बार शूट किये फिर उनको डिलीट किया होता है ऐसा तो अगर आप कहते हैं कि हम first vlog में क्या बोलें तो सबसे पहली बात है कि हम लोगों को पहले हमको अपना phone या camera पकड़ना आना चाहिए कि वो किस direction में पकड़े और उसके बाद face पे smile लाईए जाए तो बस फिर आप अपना नाम बताईए अपने शहर का नाम बताईए आपकी जो family है उसके बारे में अगर आप बताना चाहते हैं आप अपनी education के बारे में बताना चाहते हैं आप अपनी job के बारे में या कोई business start करते हैं यह जो भी आप करती हैं आप उसके बारे में बताएए आप अगर अपना background याने की family में अगर सुराल या माईका अगर आप बताना चाहती है तो वो बता सकती है साथ में सब लोगों से request करना बहुत जरूरी है बार बार जरूरी है कि प्लीज आप हमें support कीजिए क्योंकि ये support के बिना channel बेल्कुल भी नहीं चलता तो सब लोगों से support करने के लिए हमें बार बार demand करनी है smile देनी है अच्छा अच्छा बोलना है किसी की बुराई नहीं करनी है क्योंकि बुराई करके कब तक आप channel चला लेंगे तो लोग देखना भी नहीं पसंद करेंगे अच्छा अच्छा बोलिए बस अगर आपको कुछ आता है आप उसके बारे में बता सकती हैं अगर आप पढ़ाती हैं या आप मतलब housewife हैं तो आप घर में कोई काम करती हैं या आप किसी social worker हैं तो आप किसी सरस्था से जूड़ी हुई हैं आप जो कुछ भी हैं उसके बार करना है कलियों ने अपना कुछ हैल्थ इशूज उनके लिए पैसे चाहिए कई लोग इस चक्कर में भी यूट्यूब चैनल खोल लेते हैं कि शायद यहां से भागे जाग उठे और भागे जा दिता भी है मैंने देखा है कि यह जिंदगी मिलेगी ना दोबारा नाम का एक च चालक थे तो उनको लॉव मेरिष थी किसी ने सपोर्ट नहीं किया एक छोटा सा दोड़ हाई साल का बच्चा भी था तो फिर उसने लोगों से थोड़ी सी हैल्प मांग के यूट्यूब चैनल स्टार्च किया और उसके लक्त ने साथ दिया मैं तो यही कहूंगी क्योंकि म इस तरीके से यूट्यूब चैनल स्टार्ट करा अपनी स्टोरी बताई तो वो काफी जल्दी वाइरल हो गई लोगों ने उसको बहुत पैसा भीजा बहुत सपोर्ट करी डॉक्टर्स में भी करी और फाइनली उसने मतलब अपनी किड्नी डोनेट करी और उसके हस्बेंट क उसने अपरेट करवा लिया तो आज वो उसी के जरिये यह हस्बेंट उसका कमाने लाइक तो नहीं रहा अभी वो रैस्ट में ही है तो जैसे कि आपको पता हिए कि किड्नी के जो पेशेंट होते हैं उनको काफी जादा प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं उनको इंफेक और वो कुछ एड़ वगरा से जो भी मिलता है वो उससे काम चला लेती है तो कई लोगों का मैंने देखा है कि ट्रीट्मेंट वगरा कराने के लिए जो पैसा चाहिए होता है कर लिजाता है तो कई बढ़ी बढ़ी गाड़ियां ले लिए घर ले लिए हैं तो जिसकी किसमत में लिखा है इसलिए अगर आप ट्राई करना चाहते हैं व्लॉग स्टार्ट करना चाहते हैं तो कर लीजे कोई आसी बात नहीं है लेकिन माइंड मेकप करके करिएगा कि इसको टाइम देना पड़ेगा तो बस फिर क्या है कि आप अपने अगर जो मजबूरी है या जरूरत ह जिसके कारण आप ये यूट्यूब चैनल स्टार्ट करना चाहते हैं आप वो भी बता सकते हैं अगर आप कश्वाओं के तो वो भी बता सकते हैं फिलहाल फर्स्ट वाले व्लॉग में इतना ही बताईए उसके बाद आप continue अपनी जो जो वीडियो जालना चाहते हैं वो डा के आगे लिपाई करते हुए जाडू लगाते हुए सबजियां काटते हुए सबजी बोते हुए कपड़ेद होते हुए नल चलाते हुए कहीं भी आप गाओं का कोई भी बैक्राउंड लेके अगर करेंगे तो आपका बहुत जल्दी यूट्यूब चैनल चल निकलेगा क्य जादा लोग पसंद कर रहे हैं तो आप अपना वैसा बैक्राउंड ले लीजिए और अपना दिखाईए जो भी है आपका घर बार तो बस आप बनाईए दो तीन चार मिनट की वीडियो जो भी आप उसमें कह सकते हैं तो बना दीजिए जो ट्रेंड बिल्कुल चला हुए क चालिस स्केंड पैतालिस स्केंड यानि कि एक मिनट से कम की होनी चाहिए उसमें कुछ ऐसा खास नहीं है भाइ चांस किसी की हो गई वाइरल तो हो गई पैले वाले में आप जितना अपनी क्रेटिवीटी दिखा सकते हैं लोगों को अट्रेक्ट कर सकते हैं लोगों को तो फिर मैंने आज आपको लगता है पूरी तरह समझा दिया होगा मैंने अपनी तरफ से तो फिलाल कोशिश की है और अगर आपको कुछ और पूछना हो तो प्लीज मैसेज कर दीजेगा तो फिर मैं उसके ऊपर भी एक और वीडियो बना दूगी तो बस इसी के साथ मैं करूँगी वीडियो का एंड फिर मिलूँगी नई वीडियो के साथ तब तक तुसी आपदा ख्याल रखना है असी आपदा ख्याल रखना है बाकी सारे आदा राब रखा